हिंदू धर्म में अमावस्या तिथी को पर्व माना जाता है पंचान के अनुसार हर माह के कृष्ण पक्ष का आखिरी दिन अमावस्या कहलाता है विष्णू के अनुसार कृष्ण पक्ष की चौधवी तिथी के बाद चंद्रमा सूर्य मंदल में प्रवेश करता है और सूर्य अमा नाम की किरन में रहता है इसलिए ये तिथी अमावस्या कहलाती है ये शनी देव की जन्न तिथी है इस दिन स्नान, दान, पित्रों के निमित तरपन करने से जीवन में खुशियों का आगमन होता है इस साल आशार अमावस्या की डेट को लेकर लोगों में संशय बना है आईए जानते हैं आशार अमावस्या की सही डेट, स्नाना, दान, मोहूर्थ और महत्व पंचान के अनुसार 17 जून 2023 को सुबह 09 बचकर 13 मिनट पर शुरू होगी और अगले दिन 18 जून 2023 को सुबह 10 बचकर 08 मिनट पर खत्म होगी अमावस्या पर सूर्योदे से पूर्व स्नान की परमपरा है ऐसे में 18 जून को अमावस्या स्नान किया जाएगा वही शास्त्रों के अनुसार अमावस्या का संबंध चंद्र के साथ ही सूर्य से भी है इस तिथी पर सूर्य और चंद्र एक साथ एक ही राशी में स्थित होते है ये संयोग 18 जून को मिल रहा है इस दिन सूर्य और चंद्रमा मिथुन राशी में साथ होंगे स्नान समय सुबह 4 बच के 3 मिनट सुबह 4 बच के 43 मिनट अभिजित मुहूर्ट सुबह 11.54 दोपहर 12.50 तक है जोतिश में अमावस्या को रिक्ता तिथी कहा जाता है यानि इस तिथी में किये गए काम का फल नहीं मिलता ये दिन पित्रों को समर्पित है ऐसे में कोई शुब काम नहीं करना चाहिए अमावस्या के दिन महत्वपूर्ण चीजों की खरीदी बिक्री और ग्रह प्रवेश, मुंडन, मानवलिक कार्य करने से बचे क्योंकि इससे अशुब परिणाम मिलते है अमावस्या तिथी पर प्राहमनों को भूजन कराकर यथा शक्ति दान दे पित्री पूजा करने से आयू में वृद्धी और परिवार में सुख और समृद्धी बढ़ती है